हमारी आज की class में और आज हमारा दूसरा दिन है हमारी एसएससी की class में। तो जल्दी से आप सभी लोग ज्वाइन हो जाइए, फिर हम लोग अपने नंबर सीरीज जो हम लोग number system जो पढ़ रहे थे उसी को आगे कंटिन्यू करेंगे। और लास्ट class में हम लोगों ने क्या क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स तक पढ़ लिया था, उसमें हम लोगों ने देखा कि प्रॉपर्टीज हमारी क्या होती है नेचुरल नंबर की, होल नंबर की, नंबर्स क्या होते हैं, रेशनल क्या होता है, इरेशनल क्या होता है, उस पर क्वेश्चंस लगाए थे। और आज की class बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो जल्दी से आप सभी लोग ज्वाइन हो जाइए, फिर हम लोग शुरू करते हैं आज की class. जल्दी से आप सभी लोग ज्वाइन हो जाइएगा। तो आज की जो बेसिकली हमारी class होने वाली है बच्चों, वो बेसिकली हमारी होने वाली है, कल हम लोगों ने इंटीजर्स खत्म कर लिया था, natural number whole number complete कर लिया था। आज आपको दो तीन बातें और बतानी है, दो तीन चीजें आप लोग और जान लेंगे कि हमारे बेसिकली इवन इंटीजर क्या होता है, या बेसिकली जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं इवन नंबर और ऑड नंबर। तो दो तीन और क्लासिफिकेशन आपके बचे थे। तो हेडिंग आज आज हम लोग पढ़ेंगे कि बेसिकली हमारा इवन नंबर क्या होता है। अगर हम लोग बात करें इवन नंबर्स की, तो इवन नंबर आज हम लोग देखेंगे इवन नंबर और हमारा देखेंगे ऑड नंबर। दो चीजें आज हम लोग देखेंगे कि इवन नंबर क्या होता है और ऑड नंबर क्या होता है। फिर आज का हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे कि प्राइम नंबर्स क्या होता है, ठीक है। प्राइम नंबर्स हम लोग देखेंगे। तो आपको पता होगा इवन नंबर बेसिकली हमारा क्या होता है। अगर हम लोग इवन नंबर्स की बात करें तो इवन नंबर आप सभी को पता होगा, इवन नंबर क्या होता है हमारा, वही नंबर की जो दो से डिविजिबल हो वो सारे नंबर हमारे कैसे होते हैं, इवन नंबर, ठीक है। जो नंबर हमारा दो से डिविजिबल हो वो क्या होता है, इवन नंबर होता है। तो अगर हम लोग इवन नंबर की डिफिनीशन लिखें तो नंबर डिविजिबल बाय टू, जो नंबर हमारा दो से डिविजिबल होगा वो इवन होगा, और number is not divisible by two, यही तो हमारा बेसिकली होता है। इवन की अगर हम लोग बात करें तो इवन हमारा नंबर क्या होगा, हमेशा दो से पूर्णतः क्या होगा, डिविजिबल होगा। वहीं अगर ऑड नंबर की बात करें तो ऑड नंबर हमारा दो से कंप्लीटली डिविजिबल नहीं होगा। तो अगर हम लोग इवन नंबर के एग्जाम्पल देखें, इवन नंबर के एग्जाम्पल्स की बात करें तो इवन नंबर हमारा कौन सा हो जाएगा, minus four, minus two, zero, one, two and so on, हमारा क्या है इनफाइनाइट तक जितने भी नंबर होंगे हमारे क्या हो जाएंगे, इवन नंबर हो जाएंगे। अगर हम लोग ऑड नंबर की बात करें तो ऑड नंबर हमारे कौन से हो जाएंगे, माइनस इनफिनाइट से लेके हमारा हो जाएगा माइनस थ्री, माइनस वन, फिर हमारा हो जाएगा थ्री और एंड सो ऑन, ऐसे ही चलता रहेगा हमारा। तो ये सारे हमारे कैसे नंबर होते हैं, ऑड नंबर होते हैं। अब एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे हम लोगों को देखनी है कि जीरो को हम लोगों ने ऑड नंबर में कैसे कंसीडर कर दिया। ये जो हमारा जीरो है तो जीरो को हम लोग ऑड इवन में कैसे कंसीडर कर दिए, तो आपको हम बता दें जीरो हमारा, क्योंकि इवन और ऑड की सारी प्रॉपर्टीज में इवन, जब हम लोग जीरो को एज अ इवन मानते हैं तो उसकी सारी प्रॉपर्टीज को क्या करता है, फॉलो करता है। कैसे, अगर हम लोग इवन और ऑड की प्रॉपर्टीज लिखें, अगर इवन और ऑड की प्रॉपर्टीज लिखें तो इवन और ऑड की हमारी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, तो इवन और ऑड की जो हमारी प्रॉपर्टीज होती हैं तो क्या होती है, जब हम लोग इवन और इवन को ऐड करते हैं, जब हम लोग इवन और इवन को ऐड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, इवन मिलता है, ठीक है। अगर बात करें हम लोग ऑड और ऑड को ऐड करते हैं, जब हम लोग ऑड और ऑड को ऐड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, इवन मिलता है। लेकिन अगर हम लोग इवन और ऑड को ऐड करें तो हमें हमेशा क्या मिलेगा, ऑड मिलेगा। तो हमें हमेशा क्या मिलेगा, ऑड मिलेगा। तो ये हमारी बेसिक प्रॉपर्टीज होती है किसकी, इवन ऑड की। अगर हम लोग बात करें मल्टीप्लीकेशन में, तो मल्टीप्लीकेशन में हमारी क्या हो जाती है, प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती है। कैसे, अगर हम लोग इवन और इवन को मल्टीप्लाई करते हैं, अगर इवन और इवन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमेशा इवन मिलेगा। और अगर इवन और ऑड को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा हमें क्या मिलेगा, अगर इवन और ऑड को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमेशा हमें इवन मिलेगा। लेकिन अगर हम लोग ऑड और ऑड को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, हमेशा ऑड मिलेगा। अब देखिए, अब जीरो को हम लोग की बात हुई कि जीरो को हम लोग एज अ इवन कैसे कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम लोग जीरो की बात करें, very good evening Sheetal Gupta ji, very good evening Naved Ahmed ji, very good evening the reactors, hello, very good evening सभी बच्चों को, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं कि हमने जीरो को इवन ही क्यों माना। चलिए अगर हम लोग क्या करें, जीरो को एज अ ऑड कंसीडर कर लें, जीरो को क्या कंसीडर कर लें, ऑड कंसीडर कर लें, तो हमारी ये प्रॉपर्टीज हैं, ये हमारी क्या है, प्रॉपर्टीज है इवन ऑड की। तो जीरो को जब हमने ऑड माना, अगर देखिए इवन प्लस इवन हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, यानी अगर हम लोग दो और कितना ले रहे हैं, माइनस दो ले रहे हैं, दो प्लस माइनस दो तो हमारे पास जीरो आ रहा है, ठीक है। दो और माइनस दो हम लोग दो इवन नंबर्स को ऐड करने पे हमारे पास क्या आना चाहिए, इवन आना चाहिए। लेकिन हम लोग के पास क्या आ रहा है, ऑड आ रहा है। अगर हम लोग जीरो को क्या माना, ऑड, तो पहली कंडीशन हमारी गलत हो जाएगी, ठीक है। जब हम लोग जीरो को क्या ले रहे हैं, एज अ ऑड ले रहे हैं। दूसरी प्रॉपर्टी देखते हैं, जब ऑड और ऑड को ऐड करते हैं, जब ऑड और ऑड को ऐड करते हैं तो हमारे पास क्या आना चाहिए, बेसिकली इवन नंबर आना चाहिए, ठीक है। तो अगर ऑड नंबर हम लोग ले तो तीन हमारा ऑड नंबर है, ठीक है, तीन हमारा क्या है, ऑड नंबर है, ठीक है। और तीन और हम लोग क्या ले लें, एक माइनस तीन ले लें, ठीक है, और माइनस तीन ले लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और हमारे पास आना क्या चाहिए, इवन आना चाहिए, आना क्या चाहिए हमारे पास, इवन, लेकिन आ क्या रहा है, ऑड आ रहा है, ठीक है। हमारे पास क्या आ रहा है, ऑड आ रहा है। लेकिन अगर हम लोग बात करें इवन और ऑड की, तो अगर हम लोग एक जीरो ले लें और एक दो ले लें, ठीक है, एक इवन नंबर ले लिया और जीरो हम लोगों ने ऑड माना था तो ऑड नंबर ले लिया, तो हमारे पास क्या आ रहा है, दो आ रहा है। जबकि दो हमारा कैसा नंबर है, इवन नंबर है, लेकिन हमारे पास कैसा ऑड आना चाहिए। तो ये भी हमारी कंडीशन क्या हो गई, तो तीनों कंडीशन जब जीरो को हम लोगों ने ऑड माना तो हमारी क्या हो रही है, फॉल्स हो रही है, यानी तीनों कंडीशन हमारी गलत हो रही है। Sanjeev Kumar very good evening, ठीक है। अब हमारी क्या हो रही है, तीनों कंडीशन गलत हो रही है जब हम लोगों ने क्या किया, जीरो को एज अ ऑड कंसीडर किया। लेकिन जब हम लोग जीरो को एज अ इवन कंसीडर करें, जीरो को क्या माने, इवन माने। अब हम लोग की पहली प्रॉपर्टी देखें, जीरो को जब हमने इवन माना तो दो हमें इवन नंबर लेने हैं, तो दो प्लस और माइनस दो जब ऐड करेंगे आपके पास कितना आया, जीरो। और जो हमारी पहली कंडीशन को भी क्या कर रहा है, सेटिस्फाई, कि दो इवन नंबर्स को ऐड करने पे क्या आता है, इवन नंबर। और जीरो को हम लोगों ने क्या कंसीडर किया था, इवन। दूसरी प्रॉपर्टी देखते हैं कि दो ऑड नंबर, तो दो ऑड नंबर अगर हम लोग ले ले वन और एक ले ले माइनस वन, दो ऑड नंबर को जब ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आना चाहिए, इवन नंबर। और जीरो हमने क्या माना है, इवन नंबर, तो दूसरी भी हमारी प्रॉपर्टी क्या हो गई, सेटिस्फाई हो गई। थर्ड प्रॉपर्टी है कि इवन प्लस ऑड, ठीक है, इवन प्लस ऑड, यानी अगर हम लोग क्या लें, जीरो को एज इवन लें और ऑड नंबर हम लोग कोई ले लें और इसको ऐड करें तो क्या आना चाहिए, ऑड आना चाहिए। तो तीसरी भी हमारी क्या हो गई, प्रॉपर्टी बिल्कुल सेटिस्फाई हो गई, यानी हमें ये कंफर्मेशन हो गया कि जीरो हमारा हमेशा क्या होगा, as a even number treat किया जाएगा, ठीक है। इतनी बात आपको समझ है। यही एक बेसिक प्रॉपर्टी, कभी कभी एग्जामिनेशन में इससे क्वेश्चन दे दिया जाता है कि दो नंबर्स हैं, अगर उनको ऐड कर रहे हैं तो हमारे पास क्या नंबर आ रहा है, ऐसे आपके पास क्वेश्चंस आ जाएंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारी प्रॉपर्टी किसकी होती है, इवन और ऑड डिजिट की होती है। अगर हम लोग मल्टीप्लीकेशन की बात करें तो ऑड ऑड का जब आप मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो आपके पास ऑड आएगा, इवन इंटू इवन का मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो इवन आएगा, और at the last even into odd करेंगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, इवन आ जाएगा। इतनी बात आप लोग नोट कर लीजिएगा। फिर हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है, और आज अपना इंपॉर्टेंट टॉपिक देखते हैं कि बेसिकली हमारे प्राइम नंबर क्या होता है। प्राइम नंबर पे हम लोग क्वेश्चंस को भी सॉल्व करेंगे, क्योंकि थ्योरी पोर्शन जितना हम लोगों को पढ़ना था, क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर जानना था, वो हम लोगों का हो चुका है। अब हमारे लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो हमारे एसएससी में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इतना आप लोग नोट कर लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन की तरफ थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। नोट कर लीजिएगा सभी लोग। आज हमारी दूसरी class है और I hope कि आप लोगों को पहली class में मजा आया हो। पहली class हम लोगों ने थोड़ा सा स्लो स्टार्ट की थी, लेकिन आज की class क्या है हमारी स्लो नहीं होगी। थोड़ा सा हम लोग अपने सिलेबस को थोड़ा सा जल्दी जल्दी कवर करेंगे, क्योंकि हमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। जितने ज्यादा हम लोग क्वेश्चंस लगाएंगे उतना हमारे लिए क्या होगा, इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। तो क्वेश्चंस की हम लोग ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे। एग्जामिनेशन में टाइम हमारे पास नहीं है, ज्यादा टाइम नहीं है, आपके पास दो से ढाई महीना है, यानी अप्रॉक्स पचास से साठ दिन है। तो हमको पचास से साठ दिन में अपना क्या सिलेबस भी कंप्लीट करना है, खूब सारे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं। अभी हम लोग सीरीज लेके आएंगे जिसमें जो भी हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे परसेंटेज हो गया, रेशियो हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, तो इसमें हम लोग क्या सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। हजारों क्वेश्चन हम लोग क्या करेंगे, इसके सॉल्व करेंगे, ठीक है।
चलिए अब हम लोग देखते हैं कि प्राइम नंबर क्या होता है। तो अगर हम लोग प्राइम नंबर की बात करें तो प्राइम नंबर में सबसे पहली चीज आपके दिमाग में क्या आती है कि हमारे प्राइम नंबर क्या होता है। जब आप लोग कभी भी पढ़ते हैं प्राइम नंबर, जब कभी भी आप लोग प्राइम नंबर पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपके दिमाग में कौन सी चीज आती है कि प्राइम नंबर हमारा वो नंबर होगा, प्राइम नंबर्स हमारे वो नंबर होंगे जो क्या होंगे, या तो एक से डिविजिबल होंगे या तो अपने आप से यानी खुद से डिविजिबल होंगे। तो number which is divisible by one और इटसेल्फ क्या होते हैं, हमारे प्राइम नंबर होते हैं, ठीक है। जो भी नंबर हमारा क्या वन से डिविजिबल होगा या खुद से डिविजिबल होगा, या अगर हम लोग किसी और लैंग्वेज की बात करें, अगर हम लोग दूसरी भाषा में बात करें, ऐसा नंबर जिसके क्या हो सिर्फ ओनली एंड ओनली दो फैक्टर्स हो, तो वो हमारे कैसे नंबर होते हैं, प्राइम नंबर होते हैं, ठीक है, प्राइम नंबर होते हैं। हिंदी वाले अगर ना समझ पाए हो तो प्राइम नंबर को हम लोग हिंदी में क्या कहते हैं, अभाज्य संख्याएं। प्राइम नंबर को हम लोग हिंदी में अभाज्य संख्याएं कहते हैं, हिंदी वाले भी नोट कर लेंगे, ठीक है। प्राइम नंबर को हम लोग अभाज्य संख्याएं कहते हैं। अगर हम लोग प्राइम नंबर की डेफिनेशन की बात करें तो the number, the number which is divisible by one और इटसेल्फ, यानी ऐसी संख्या जो क्या हो सिर्फ खुद से डिविजिबल हो या फिर वन से डिविजिबल हो, वो हमारी क्या होती है, प्राइम नंबर होती है। अगर हम लोग एक और डेफिनेशन की बात करें तो the number, the number having only and only, only and only two factors, यानी ऐसा नंबर जिसके सिर्फ और सिर्फ क्या हो, दो फैक्टर हो, वैसा कैसा नंबर हमारा होगा, प्राइम नंबर, यानी अभाज्य संख्या होगी हमारी। तो अगर हम लोग प्राइम नंबर की बात करें तो प्राइम नंबर हमारा कौन सा हो जाएगा, देखिए एक हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा, क्योंकि एक क्या है, एक के दो फैक्टर नहीं हो सकते, एक के क्या होंगे, सिर्फ सिंगल फैक्टर होगा, वो भी वन, ठीक है। एक का सिर्फ सिंगल फैक्टर होगा तो हमारा दो प्राइम नंबर होगा, तीन प्राइम नंबर होगा, ऐसे ही हमारे प्राइम नंबर चलते रहेंगे, ठीक है। तो हमारे प्राइम नंबर कौन से हो जाते हैं, जो दो से डिविजिबल हो। जितनी बात आपको इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से उतनी हम लोग आपको बताएंगे कि प्राइम नंबर आपका क्या होता है, जो नंबर खुद से डिविजिबल हो या एक से डिविजिबल हो वो हमारी कैसी संख्या होती है, अभाज्य संख्या। या दूसरे शब्दों में कहें the number having only and only two factor, यानी सिर्फ दो फैक्टर, ना दो से ज्यादा ना दो से कम, वो हमारा कैसा हो जाएगा, प्राइम नंबर हो जाएगा, ठीक है।
अब अगर हम लोग प्राइम नंबर में एक चीज देखें कि हमारा स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर कौन सा होता है, तो अगर हम लोग इसमें कुछ पॉइंट्स हैं वो आप लोग लिख लेंगे कि दो तीन स्मॉलेस्ट पॉइंट हैं कि हमारा स्मॉलेस्ट, अगर हम लोग स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर की बात करें तो हमारा स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर होता है दो। इसको आप लोग लिख लीजिएगा कि हमारा स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर, क्वेश्चन आ जाता है कभी कभी, ठीक है। स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर हमारा क्या होता है, दो होता है। अगर हम लोग पूछे smallest odd prime number, smallest odd prime number, तो हमारा स्मॉलेस्ट ऑड प्राइम नंबर कौन सा होगा, तीन। और यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है कि दो हमारा सिर्फ एक ऐसा इकलौता प्राइम नंबर है जो इवन होता है, यानी only even prime number, smallest और क्या ओनली इवन प्राइम नंबर। दो हमारा क्या है, ओनली इवन प्राइम नंबर है, ठीक है। स्मॉलेस्ट भी है और सिर्फ और सिर्फ क्या है, ओनली इवन, मतलब दुनिया का एक ऐसा सिर्फ इवन प्राइम नंबर है जो क्या है, दो है, ठीक है, सबसे छोटा। और हम लोग प्राइम नंबर में पॉइंट्स की बात करें तो हमारे कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर्स कौन होते हैं, अगर हम लोग बात करें कंसेक्यूटिव, कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर हमारे कौन से होंगे, तो कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर हमारे कौन से होते हैं, दो, तीन और पांच, ठीक है। सॉरी, कंसेक्यूटिव की बात हो रही है, मतलब क्या होगा, उनका डिफरेंस क्या होगा, बराबर होगा। तो कंसेक्यूटिव की अगर हम लोग बात करें तो कंसेक्यूटिव यानी उनका डिफरेंस क्या होगा, बराबर, और बराबर डिफरेंस यानी तीन, पांच और सात, ये हमारे क्या हो जाएंगे, कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर्स हो जाएंगे, यानी लगातार एक के बाद एक प्राइम नंबर और उनका डिफरेंस क्या होना चाहिए, कॉमन होना चाहिए, ठीक है। तो हमारे कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर कौन से हो गए, तीन, पांच और सात हमारे क्या हो गए, कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर, ठीक है। इतनी बात इंपॉर्टेंट है। अब आपके लिए एक चीज जानना जरूरी है कि एक से सौ तक अगर हम लोग बात करें, एक से लेके सौ तक बात करें तो एक से सौ तक में हमारे पास कितने टोटल प्राइम नंबर होते हैं, ठीक है। दो तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अगर हम लोग एक से सौ तक बात करें तो टोटल हमारे पच्चीस प्राइम नंबर होते हैं, ठीक है। कितने होते हैं, पच्चीस प्राइम नंबर होते हैं। वहीं अगर हम लोग बात करें एक से पचास तक यानी वन टू फिफ्टी की बात करें तो हमारे टोटल पंद्रह प्राइम नंबर्स होते हैं, ठीक है, पंद्रह प्राइम नंबर्स होते हैं। और हमारे फिफ्टी टू अगर हम लोग हंड्रेड की बात करें यानी पचास से सौ तक तो हमारे कितने होते हैं, दस प्राइम नंबर। ये तीन आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है प्राइम नंबर से रिलेटेड कि हमारे एक से लेके सौ तक में पच्चीस प्राइम नंबर होते हैं, एक से पचास तक पंद्रह प्राइम नंबर होते हैं और पचास से हमारे पास सौ तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, दस प्राइम नंबर होते हैं। इतनी बात आप लोग लिख लेंगे प्राइम नंबर में। फिर हम लोग आगे देखते हैं कि हमारा कंपोजिट नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। अब एक चीज हम लोग एक और पॉइंट देखते हैं कि कंपोजिट नंबर क्या होता है हमारा।
ठीक है, अब हम लोग क्या बात करेंगे कि हमारा बेसिकली कंपोजिट नंबर यानी भाज्य संख्याएं कौन सी होती हैं। ठीक है, कंपोजिट नंबर को हम लोग अगर हिंदी में बात करें तो क्या बोलते हैं, भाज्य संख्याएं। ठीक है, कंपोजिट नंबर को हम लोग हिंदी में बोलते हैं भाज्य संख्याएं। ठीक है, तो कंपोजिट नंबर हमारे पास क्या होता है, which have more than two factors, यानी ऐसे नंबर जिनके पास क्या हो, मोर देन टू फैक्टर्स हो। ठीक है, और या हम लोग जिसे दूसरी भाषा में कह सकते हैं the number having at least, यानी कम से कम तीन फैक्टर तो हो ही। ठीक है, पहली डिफिनीशन क्या है, the number, the number having more than, more than two factors. ठीक है, the numbers having more than two factors, या अगर हम लोग दूसरी भाषा में बात करें तो the number, the number having at least three factor, यानी कम से कम क्या हो उनके पास तीन फैक्टर तो हो ही। ठीक है, ऐसे नंबर हमारे क्या कहलाते हैं, कंपोजिट नंबर्स कहलाते हैं। ऐसे नंबर्स हमारे क्या कहलाते हैं, कंपोजिट नंबर्स कहलाते हैं। तो अगर हम लोग कंपोजिट नंबर की बात करें तो कंपोजिट नंबर्स हमारे कौन से हो जाएंगे, चार, छह, आठ और हमारे पास हो जाएगा दस, नौ। तो ये सारे हमारे कैसे नंबर्स हो जाएंगे, कंपोजिट नंबर, यानी इनके क्या है, दो से ज्यादा फैक्टर हैं। अगर हम लोग बात करें चार की तो चार का एक फैक्टर चार हो जाएगा, दो हो जाएगा, एक हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो गए, तीन फैक्टर हो गए चार के, चार के कितने फैक्टर हो गए, तीन फैक्टर, यानी दो से ज्यादा फैक्टर हो गए। तो वो बेसिकली हमारे कैसे नंबर हो जाते हैं, कंपोजिट नंबर। ठीक है, कंपोजिट नंबर। अब कंपोजिट नंबर में भी हमारे पास दो तीन पॉइंट आते हैं। तो अगर हम लोग कंपोजिट नंबर्स के पॉइंट्स की बात करें तो कंपोजिट नंबर में जो हमारी प्रॉपर्टी होती है, तो अगर हम लोग बात करें स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर, अगर हम लोग स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर की बात करें तो स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर हमारे पास क्या होगा, चार। स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर हमारे पास कितना आ जाता है, चार आ जाता है। ठीक है, अगर हम लोग बात करें smallest even composite number, smallest even composite number, तो स्मॉलेस्ट इवन कंपोजिट नंबर भी हमारे पास क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। लेकिन अगर हम लोग बात करें स्मॉलेस्ट ऑड कंपोजिट नंबर, ठीक है, स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट ऑड कंपोजिट नंबर, तो स्मॉलेस्ट ऑड कंपोजिट नंबर होता है हमारे पास नौ। नौ हमारा सबसे छोटा कंपोजिट नंबर यानी भाज्य संख्या होता है। तो आपको प्राइम नंबर समझ आ गया कि ऐसा नंबर जो वन से डिविजिबल हो और।
जिसके पास क्या हो, या तो एटलीस्ट कम से कम तीन फैक्टर हो या दो से ज्यादा फैक्टर, उन्हें क्या हम बोलते हैं, भाज्य संख्याएं बोलते हैं। इतना आप लोग नोट कर लीजिएगा। फिर हम लोग कंपोजिट नंबर्स पे थोड़ा सा क्या देखते हैं, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करते हैं। ठीक है, कंपोजिट नंबर पे क्या करेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। एक और चीज है, एक और चीज है बताने वाली कि हम लोग प्राइम नंबर्स को कैसे फाइंड करते हैं। अगर हमसे पूछा जाए कि प्राइम नंबर को हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, तो आपके पास एक फॉर्मूला होता है, आप लोग लिख लेंगे six n plus minus one, six n plus minus one, जहां पे हमारा जो एन होगा, ये जो एन होगा वो ग्रेटर देन थ्री होगा। अगर आपको कंपोजिट नंबर निकालने तो आप लोग एन की वैल्यू थ्री से ज्यादा रखेंगे तो आप कंपोजिट नंबर निकाल सकते हैं। कैसे, अगर आप एन की वैल्यू कितनी रख दें, चार, तो हमारे पास प्राइम नंबर कैसा आ जाएगा, छह गुणे चार, और हमारे पास क्या आ जाएगा, प्लस का एक, तो छह गुणे चार हमारे पास कितना हो गया, चौबीस, और चौबीस और प्लस एक करेंगे तो आएगा पच्चीस, लेकिन पच्चीस हमारा क्या होता है, प्राइम नंबर नहीं होता है। तो यहाँ पे हमने दोनों कंडीशन लिख दी है, तो प्लस या तो माइनस, तो हम लोग क्या करेंगे, छह गुणे चार माइनस एक, और छह गुणे चार हो गया चौबीस, चौबीस में से एक जब माइनस करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, तेईस, और तेईस हमारा कैसा नंबर होता है, प्राइम नंबर होता है। आप एन की वैल्यू रखिए फाइव, एन की वैल्यू कितनी रखी है, फाइव, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, छह गुणे पांच तीस, ठीक है, छह पंचे हमारे पास आ गया तीस, और तीस में जब आप एक ऐड कर देंगे, तीस में जब आप एक ऐड कर देंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, इकतीस आ जाएगा, इकतीस, ठीक है, जो कि हमारा क्या होता है, प्राइम नंबर होता है, ठीक है, जो कि हमारा क्या होता है, प्राइम नंबर होता है। तो ऐसे ही आप लोग क्या प्राइम नंबर्स निकाल सकते हैं, किस फॉर्मूले से, six n plus minus one से, ठीक है। तो ये हमारा प्राइम नंबर निकालने का मेथड होता है, इतना आप लोग लिख लीजिए। फिर हम लोग देखते हैं पहला क्वेश्चन आज की class का, ठीक है, पहला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। फिर हम लोग आज की class का पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो प्राइम नंबर से आपके एसएससी में क्वेश्चंस आते हैं, कई बार पूछे गए हैं, लेकिन हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा जो हम लोग कल की class में पढ़ेंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं डिविजिबिलिटी रूल। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक एसएससी का, बहुत ही प्यारा टॉपिक, क्वेश्चन आना ही आना है। ये आप लोग गांठ बांध के रख लीजिए कि एक क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन आपका डिविजिबिलिटी रूल पे आना ही आना है। प्राइम नंबर पे एक क्वेश्चन आ सकता है, प्राइम फैक्टर पे क्वेश्चन आ सकता है, एचसीएफ एलसीएम से भी क्वेश्चन आ सकता है अगर उसका मन हुआ, लेकिन डिविजिबिलिटी रूल से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा, जो कि हम लोग पढ़ेंगे कल। और कल की class आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट class होगी, मिस मत करिएगा कल की class को, ठीक है। चलिए, आपका प्राइम नंबर कंप्लीट हुआ, ठीक है, प्राइम नंबर आपका क्या कंप्लीट हुआ। अगर हम लोग बात करें यहाँ प्राइम नंबर की, तो प्राइम नंबर में हम लोगों ने क्या क्या देखा, ठीक है, प्राइम नंबर की बात करें तो प्राइम नंबर कंपोजिट नंबर हम लोगों ने पढ़ा, the number divisible by one itself और सम अदर नंबर हमारा कैसा होता है, composite number. Smallest composite number चार, स्मॉलेस्ट इवन कंपोजिट नंबर चार हो जाएगा और स्मॉलेस्ट ऑड कंपोजिट नंबर हमारे पास कितना हो गया, नौ। प्राइम नंबर में हम लोगों ने क्या पढ़ा, number which are divisible by one और इटसेल्फ हमारे कैसे नंबर होते हैं, प्राइम नंबर। स्मॉलेस्ट प्राइम हमारे पास होता है दो और ओनली इवन प्राइम कितना होता है, दो ही होता है। ठीक है, तो अगर आपको ये सारे नोट्स चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना पड़ेगा। आपको जो भी हम पढ़ा रहे हैं उसका प्रॉपर नोट्स, प्रॉपर नोट्स आपको किस पे मिलेगा, हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, जिसकी लिंक हमारे क्या डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। ठीक है, अगर आपको टेस्ट देना है तो आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ग्रेड प्लस हमारा ऐप है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पे बहुत सारे क्वेश्चन हैं, Test Series है आपकी रिलेटेड आपके एसएससी से, को प्राइम्स हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है, प्राइम नंबर अभी हम लोगों ने पढ़ा है, को प्राइम्स नहीं पढ़ा है। अभी हम लोग देखेंगे कि बेसिकली को प्राइम नंबर हमारा क्या होता है। ठीक है, को प्राइम नंबर हम लोग देखेंगे। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, एक क्वेश्चन देख लेते हैं हमारे प्राइम नंबर से रिलेटेड, जो हमारे examination, examination point of view से इंपॉर्टेंट है। तो प्राइम नंबर की बात करें तो क्वेश्चन हमारे पास आया था प्राइम नंबर से रिलेटेड। देखिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा आपको, ठीक है, क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। हमसे पूछा गया है which of the following statement is not correct, यानी कुछ हमें स्टेटमेंट दे रखे हैं जो जिसमें से हमें बताना है कि वो सही है या गलत। ठीक है, वो सही है या गलत। तो अगर हम लोग स्टेटमेंट की बात करें, पहला स्टेटमेंट हमें क्या दे रखा है, one is neither prime nor composite. ठीक है, तो ये हम लोगों ने अभी class में अपनी देखा। प्राइम नंबर की अगर हम लोग बात करें, अभी हम लोग class पढ़ रहे थे तो प्राइम नंबर में हम लोगों ने बेसिकली कौन से नंबर लिए थे, प्राइम नंबर में हम लोग दो से शुरू किए थे, दो तीन पांच सात, ऐसे ही हम लोगों ने शुरू किया था प्राइम नंबर। अगर हम लोग बात करें कंपोजिट नंबर की, कंपोजिट नंबर की बात करें तो कंपोजिट नंबर हमारे कौन से थे, चार छह आठ नौ बारह दस, ये सारे हमारे ऐसे ही क्या थे, कंपोजिट नंबर थे। लेकिन हम लोगों ने वन की बात किसी में नहीं की, वन की बात किसी में नहीं की, तो हमारा स्टेटमेंट क्या बिल्कुल लिखा जाएगा कि वन इज, वन जो है हमारा, one is neither prime, one is neither prime nor composite. One हमारा ना ही प्राइम है ना ही कंपोजिट नंबर है, तो वन हमारा है क्या, तो वन हमारा क्या हो जाएगा, वन इज, वन हमारा क्या हो जाएगा, यूनिवर्सल फैक्टर हो जाएगा। वन को हम लोग क्या कहते हैं, यूनिवर्सल, यूनिवर्सल फैक्टर कहते हैं। तो वन हमारा ना ही प्राइम है ना ही क्या है, कंपोजिट है, तो वन हमारा क्या हो जाएगा, यूनिवर्सल फैक्टर। अब हमारे पास लिखा है zero is neither positive nor negative, zero हमारा क्या है, नाइदर पॉजिटिव नॉर निगेटिव। ठीक है, तो हमसे पूछना है which of the statement is not correct, हमें नॉट करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। ठीक है, तो नॉट करेक्ट स्टेटमेंट हमारा कौन सा हो जाएगा, ठीक है, नॉट स्टेटमेंट हमारा करेक्ट क्या हो जाएगा? तो देखिए पहला स्टेटमेंट तो हमारा बिल्कुल सही है कि वन हमारा क्या होता है, नाइदर प्राइम होता है नॉर कंपोजिट, ना ही प्राइम नंबर है ना ही कंपोजिट नंबर। जीरो ना ही हमारा निगेटिव है, नाइदर पॉजिटिव है ना ही निगेटिव। जीरो हमारा क्या है, कांस्टेंट है, क्योंकि जीरो के बाद ही हमारा प्लस वन प्लस टू शुरू होता है और जीरो के इधर ही हमारा क्या माइनस वन माइनस टू होता है। ठीक है, तो जीरो हमारा नाइदर पॉजिटिव नॉर निगेटिव, ये भी हमारा स्टेटमेंट सही है। अगर हम लोग बात करें अंडर रूट टू, कल की class में हम लोगों ने इरेशनल नंबर पढ़े थे, तो अंडर रूट टू हमारा कैसा है, इरेशनल नंबर, यानी थर्ड डी स्टेटमेंट भी हमारा सही है, यानी हमें पता चल गया कि हमारा सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत। हमें ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं है। लिखा है P into Q is even, then P and Q are always even. तो अगर हम लोग बात करें, अभी हम लोग ने जब इवन ऑड की प्रॉपर्टीज पढ़ी थी, अगर हम लोगों ने इवन ऑड की जब प्रॉपर्टीज पढ़ी थी तो हमारे इवन ऑड में प्रॉपर्टीज क्या थी कि हमारा इवन कब होगा नंबर, जब हमारा इवन इंटू इवन करेंगे आप तब आपके पास नंबर इवन होगा, या जब आप इवन इंटू ऑड करेंगे तब आपके पास इवन नंबर आएगा। यही तो हमारी इवन की कंडीशन थी। तो हमसे लिखा है P and Q is even then P and Q are always even. तो ये जरूरी नहीं है कि पी और क्यू ऑलवेज इवन हो, क्योंकि एक कंडीशन हमारे पास ऑड वाली भी है। तो यही स्टेटमेंट हमारा क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल गलत हो जाएगा। ठीक है, तो सी स्टेटमेंट हमारा बिल्कुल गलत हो जाएगा। तो ये हमारा क्वेश्चन था प्राइम नंबर से रिलेटेड। इस टाइप के आपको स्टेटमेंट दे रखा होगा एग्जामिनेशन में और आपको बताना होगा कौन सी स्टेटमेंट हमें गलत है। ठीक है, तो आपको इस पे सबसे ज्यादा ध्यान देना होगा कि नॉट करेक्ट और करेक्ट। कभी कभी बच्चा इसमें कंफ्यूज हो जाता है, तुरंत खट से देखता है कि which of the statement is correct. पहली स्टेटमेंट पढ़ी, अरे बिल्कुल सही है, लगा दें टिक। फिर क्या हुआ, नंबर आया जीरो, और वो भी निगेटिव मार्किंग भी हो गई, निगेटिव मार्किंग भी हो गई। तो आपको ये जरूर देखना है कि नॉट करेक्ट लिखा है कि करेक्ट लिखा है। ठीक है, तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था। जिनको क्वेश्चन उतारना हो वो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर हम लोग इसके आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपने अगले क्वेश्चंस को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें, इन सारे क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको बाकायदा हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, तो आप लोग को ज्वाइन करना है एग्जाम फोरम, जिसकी लिंक आपके देखिए चैट बॉक्स में पिन होगी या आपके डिस्क्रिप्शन में दे रखी होगी। क्वेश्चन देखिए लिखा है which of the following can be the sum of two prime numbers, यानी दो हमें बताना है कि इन, इन दोनों में से प्राइम नंबर का सम कौन सा हो जाएगा। ठीक है, which of the following can be the sum of two prime number. ठीक है, टू प्राइम नंबर का क्या होना चाहिए, सम होना चाहिए।
अब देखिए, अब हम लोग बात करें कि हमारा ये देखिए सारे नंबर कैसे हैं, ऑड है, ठीक है। और जब हम लोगों ने प्राइम नंबर की कंडीशंस जब हम लोग पढ़ रहे थे, जब हम लोग प्राइम नंबर्स की क्या पढ़ रहे थे, कंडीशन पढ़ रहे थे, तो हमारा ऑड नंबर कब आएगा, हमारा ऑड नंबर की कंडीशन क्या होगी। ये सारे हमारे ऑड ही नंबर तो दे रखे हैं, आप देखिए इकहत्तर दे रखा है, इक्यासी दे रखा है, एक सौ एक दे रखा है, तिरासी दे रखा है। और हम लोगों ने जब इवन ऑड नंबर पढ़ा था, इवन ऑड नंबर पढ़ा था, तो हमारे पास ऑड नंबर तभी आएगा जब एक हमारा नंबर इवन होगा और एक नंबर क्या होगा, ऑड। जब इनका मल्टीप्लीके इनका एडिशन होगा तभी हमारे पास वैल्यू कैसी आएगी, ऑड। हमसे पूछा गया है which of the following can be the sum of two prime number, यानी एक हमारे पास क्या है, इवन प्राइम नंबर है और एक ऑड प्राइम नंबर है। तो अभी हम लोगों ने जब प्राइम नंबर पढ़ा था तो हमने बताया दुनिया में सिर्फ दो ही एक क्या है, अकेला इवन प्राइम नंबर है, यानी ये हमारा इवन प्राइम नंबर की तो वैल्यू हो गई दो, ठीक है। इवन प्राइम नंबर की क्या हो गई, वैल्यू तो हो गई दो। अब हमारे हमें देखना है कि बाकी बचे हुए कितने प्राइम नंबर है। तो अगर हम लोग बात करें इकहत्तर, यानी हमारे पास सिक्सटी नाइन प्लस दो हो गया, सिक्सटी नाइन प्लस क्या हो गया, दो हो गया, ठीक है। अगर हम लोग बात करें तो क्या सिक्सटी नाइन हमारा प्राइम नंबर है? अगर हम लोग बात करें सिक्सटी नाइन क्या हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा, तो सिक्सटी नाइन हमारा प्राइम नंबर नहीं है, ठीक है। सिक्सटी नाइन क्या है हमारा प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि क्या है थ्री से डिविजिबल है, तीन से क्या है डिविजिबल है। अगर हम लोग बात करें इक्यासी, एक सौ एक की बात करें तो एक सौ एक हमारा क्या आ जाएगा, निन्यानवे प्लस दो, जो कि हमारा निन्यानवे क्या है, प्राइम नंबर नहीं है। अगर बात करें तिरासी, तो तिरासी मतलब इक्यासी प्लस दो, तो ये भी हमारा प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि इक्यासी हमारा क्या हो जाता है, नौ से डिविजिबल हो जाता है और तीन से डिविजिबल हो जाता है। लेकिन अगर हम लोग बात करें इक्यासी की, यानी सेवेंटी नाइन प्लस हमारे पास कितना हो जाएगा, दो, हाँ तो ये हमारा क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर हो जाएगा। और इसकी जब हम लोग ऐड करेंगे तो हमारे पास कैसा नंबर आएगा, ऑड नंबर आएगा, यानी हमारा राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको क्या तभी समझ आएंगे जब आपको एक एक प्रॉपर्टीज याद होगी, इवन ऑड नंबर की प्रॉपर्टीज याद होंगी, प्राइम नंबर की प्रॉपर्टीज याद होंगी, तभी आप इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। एक बार फिर एक्सप्लेन करे दे रहे हैं इस क्वेश्चन को कि देखिए क्वेश्चन हमारे पास क्या रखा है, ऐसे दो प्राइम नंबर का सम बताओ जिनका सम क्या आना चाहिए, इकहत्तर आना चाहिए, इक्यासी आना चाहिए, एक सौ एक आना चाहिए, तिरासी आना चाहिए। तो आपको ऑप्शन से पता चल गया। देखिए यहाँ पे हमारे पास कोई दे नहीं रखा था, हमने ऑप्शन से पता किया कि सारे ऑप्शन हमारे पास क्या है, ऑड हैं। अब जब हम लोगों ने इवन ऑड की कंडीशन पढ़ी थी तो हमारे पास ऑड तभी आ सकता है जब हमारे पास क्या हो, एक नंबर इवन हो और एक नंबर ऑड हो। जब हम लोग इवन ऑड को ऐड करते हैं तभी हमारे पास ऑड आता है। तो हमें पता चल गया एक नंबर इवन है और ये भी लिखा है कि सम ऑफ प्राइम नंबर, यानी अब हमें लेने हैं सिर्फ प्राइम नंबर। तो इवन प्राइम नंबर हमारा दुनिया में अकेला है जो कि है टू, तो हमको एक नंबर तो पता चल गया दो। अब हम लोगों ने इसमें क्या किया, एडिशन करके देख लिया, जो भी हमारा प्राइम नंबर आएगा उसको हम लोग जोड़ देंगे, हमारे पास आंसर आ जाएगा। तो ये क्वेश्चंस आप तभी लगा पाएंगे जब आपको एक एक प्रॉपर्टीज पता होंगी, आपने एक एक प्रॉपर्टीज पढ़ रखी होंगी, ठीक है।
चलिए नोट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, नोट कर लीजिएगा। फिर हम लोग इसके आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर हम लोग बात करें, क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें तो तीसरा क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है, थर्ड क्वेश्चन हमसे दे रखा है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। हमें बताना है which of the above statement of true, यानी हमें बताना है कौन सा स्टेटमेंट क्या है, कौन सा कथन क्या है हमारे लिए बिल्कुल सत्य है। तो अगर हम लोग पहले स्टेटमेंट की बात करें तो पहला स्टेटमेंट हमें लिखा है all prime numbers are odd numbers. ठीक है, तो ये तो पहले से ही गलत हो गया, पहला स्टेटमेंट तो हमारा गलत ही हो गया क्योंकि all prime numbers are odd numbers नहीं है। एक हमारा इवन प्राइम नंबर भी होता है जो कि क्या होता है, अगर हम लोग इवन नंबर की बात करें, इवन प्राइम नंबर हमारा कितना होता है, दो। दो हमारा क्या होता है, इवन प्राइम नंबर। तो पहला स्टेटमेंट तो हमारे लिए क्या हो गया, बिल्कुल गलत हो गया कि all prime numbers are odd numbers, ये बिल्कुल कथन गलत हो गया। ठीक है, अब अगर हम लोग दूसरे की बात करें, दूसरा लिखा है there are there are only five single digit prime number, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा। सिंगल डिजिट प्राइम नंबर्स की अगर हम लोग बात करें तो दो, तीन, पांच और सात, तो दो, तीन, पांच, सात हमारे क्या होते हैं, सिंगल डिजिट प्राइम नंबर्स होते हैं, जो कि कितनी क्वांटिटी में है, चार। और हमारे पास कितना लिखा है, there are five, only five. तो दूसरा स्टेटमेंट भी, भी क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। ठीक है, तीसरे की बात करें, तीसरे की बात करें लिखा है there are infinitely many prime numbers. ठीक है, क्या लिखा है कि यहाँ पे क्या है, इनफाइनाइटली मैनी प्राइम नंबर्स है, क्या है, इनफाइनाइट प्राइम नंबर्स है। तो हाँ, ये कथन हमारे लिए क्या हो जाएगा, सत्य हो जाएगा, क्योंकि हमें पता ही नहीं है कितने हमारे पास प्राइम नंबर होंगे दुनिया में, क्योंकि नंबर्स तो इनफाइनाइट हैं, नंबर्स की गिनती आप नहीं कर सकते, उसमें से नंबर हमारे पास प्राइम नंबर भी क्या हो जाएंगे, इनफाइनाइट हो जाएंगे, क्योंकि नेचुरल नंबर हमारे लिए क्या होते हैं, अगर हम लोग नेचुरल नंबर्स की बात करें तो नेचुरल नंबर्स बेसिकली हमारे पास किससे होते हैं, वन से लेकर क्या इनफाइनाइट तक होते हैं, यानी हमारे प्राइम नंबर्स भी कैसे हो जाएंगे, प्राइम नंबर्स भी हमारे क्या हो जाएंगे, इनफाइनाइट तक हो जाएंगे। ठीक है, तो तीसरा कथन हमारे लिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा। अगर हम लोग चौथे कथन की बात करें तो लिखा है a prime number has only two factors, तो चौथा कथन भी हमारे लिए क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा कि प्राइम नंबर के क्या होते हैं, सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर्स होते हैं, एक वो खुद और एक वन। ठीक है, तो हमारे लिए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, तो ऑप्शन सी, यानी थर्ड स्टेटमेंट और फोर्थ स्टेटमेंट हमारे लिए बिल्कुल सही हो जाएगा। अब देखिए इन स्टेटमेंट को तभी आप सॉल्व कर पाएंगे जब आपको क्या नॉलेज होगी, जब आपने प्रॉपर्टीज पढ़ रखी होंगी कि प्राइम नंबर्स की हमारी प्रॉपर्टीज क्या होती हैं। तो हमारे लिए आंसर कौन सा सही हो गया, आपका थर्ड और फोर्थ स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा कि there are infinitely many prime numbers, यानी अपरिमित रूप से अनेक अभाज्य संख्याएं हैं, इनफाइनाइट प्राइम नंबर्स हैं, और दूसरा हमारे पास एक अभाज्य संख्या में केवल दो गुणनखंड होते हैं, यानी a prime number has only two factors. तो थर्ड और फोर्थ ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको, जिनको स्क्रीनशॉट लेना है क्वेश्चन का, नहीं तो इसी क्वेश्चन की आपको पीडीएफ क्या हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। जिनको लगता है कि क्वेश्चन हम लोग हटा रहे हैं क्योंकि हम लोग स्पीड थोड़ा तेज कर रखे हैं, लेकिन ये सारे क्वेश्चंस आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे एज अ पीडीएफ। सेम ऐसा ही सोल्यूशन आपके पास होगा वहां पे भी। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो हमें प्राइम नंबर से रिलेटेड क्वेश्चन दे रखा है। If P is a product of two prime number P1 and P2, then what can be said about P? ठीक है, P क्या है, प्रोडक्ट है प्राइम नंबर का। ठीक है, तो अगर हमारे पास दो प्राइम नंबर है P1 और ये P2, जब हम इनका प्रोडक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, P मिलता है। ये हमारे पास बेसिकली कहा गया है। तो हमसे पूछा गया है कि P क्या होना चाहिए। तो अगर हम लोग बात करें दो नंबर्स की, चाहे वो इवन हो चाहे ऑड हो, जब भी हम लोग दो नंबर्स की बात करते हैं तो हमारे पास कैसा नंबर आएगा, अगर हम लोग ऑड ऑड की बात करें, ठीक है, अगर हम लोग ऑड और ऑड को मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, हमेशा ऑड आता है। ठीक है, अगर हम लोग ऑड ऑड की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आता है, ऑड आता है। ठीक है, अगर हम लोग मतलब दो ऑड नंबर की मल्टीप्लाई करने पे हमें क्या मिल जाता है, ऑड मिल जाता है। अब देखिए पहला हमारे पास क्या स्टेटमेंट है, P मस्ट बी ऑड, यानी P क्या होना चाहिए, ऑड होना चाहिए। लेकिन हमें पता है कि जब लोग, जब हम लोग दो इंटू किसी ऑड नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी इवन नंबर को किसी ऑड नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो हमारे पास कैसा डिजिट आता है, ई। तो हमारे पास कैसा नंबर आ जाता है, इवन आ जाता है। यानी पहला स्टेटमेंट तो हमारे पास गलत हो जाएगा कि P हमेशा क्या होगा, ऑड होगा, तो ये भी गलत हो जाएगा, और P हमेशा इवन होगा। ये दोनों स्टेटमेंट हमारे गलत हो जाएंगे, क्योंकि इवन और ऑड की जब हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं, आप कोई भी इवन नंबर ले लीजिए, उसको ऑड से मल्टीप्लाई करिए तो आपको इवन मिलेगा, और ऑड और ऑड को मल्टीप्लाई करेंगे तो अब आपको ऑड मिलेगा। यानी कभी कभी आपको इवन में मिल सकता है और कभी कभी आपको ऑड भी मिल सकता है। तो P मस्ट बी ऑड और P हमारा क्या होगा, मस्ट बी इवन, बिल्कुल गलत हो, हो जाएगा। यानी P एक विषम संख्या होना चाहिए, P सम संख्या होना चाहिए, बिल्कुल ऑप्शन गलत हो गया। ठीक है, अब हम अगर बात करें A और C की, तो देखिए हमारे पास D ऑप्शन क्या दे रखा है, A और C, तो A तो हमारा पहले ही गलत हो गया, तो D ऑप्शन तो पहले ही गलत हो जाएगा, यानी हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, C ऑप्शन। C ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, हमेशा सही उत्तर हो जाएगा कि P will have four factor. ठीक है, P क्या होगा, हमेशा फोर फैक्टर होगा। कैसे, कि देखो P और P1 और P2 क्या है, हमेशा प्राइम नंबर है, तो आप कोई भी दो प्राइम नंबर ले लीजिए, दो और तीन ले लीजिए, दो और तीन जब आप करेंगे तो छह नंबर छह आएगा, दो गुणे तीन हमारे पास कितना आएगा, छह, और छह के अगर हम लोग फैक्टर की बात करें तो एक, एक हो जाएगा तीन, एक हो जाएगा हमारे पास दो, और एक कितना आ जाएगा छह खुद, तो चार फैक्टर हो गए। आप कोई भी प्राइम नंबर ले लीजिए, सात और पांच ले लीजिए, सात और पांच हमारे क्या होते हैं, प्राइम नंबर होते हैं, और सात पांच का गुणन कितना आता है, पैंतीस, सात पच्चीस हमारे पास कितना हो जाएगा, पैंतीस, यानी एक तो इसका हो गया सात, एक हो गया पांच, एक हो गया पैंतीस और एक हो गया एक, तो इसके कितने फैक्टर हो गए, चार फैक्टर, यानी हमारे पास क्या थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा कि P will have four factors. ठीक है, नोट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था एग्जामिनेशन के, आपके सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, नोट कर लीजिएगा इसको या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको सभी लोग। चलिए नोट कर लिया सभी ने। अब हम लोग बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर क्वेश्चन नंबर हम लोग फाइव देखें तो लिखा है how many prime numbers are there between hundred and one twenty. हमको बताना है एक सौ से लेकर एक सौ बीस में कितने प्राइम नंबर्स होंगे। सौ से लेकर एक सौ बीस तक के में प्राइम नंबर, तो कभी-कभी आपको इस टाइप का भी क्वेश्चन आ जाएगा कि पचास से लेकर सौ के बीच में प्राइम नंबर बताइए, या एक से लेकर पचास के बीच में कितने प्राइम नंबर्स होंगे, तो उनकी क्वांटिटी बताइए। तो हम लोग बात करें सौ से सौ के बीच में हमें बताना है सौ से लेकर और कितने एक सौ बीस के अंदर हमें बताना है कि हमारे बेसिकली कितने प्राइम नंबर्स होंगे। ठीक है, क्या बताना है, सौ से एक सौ बीस के बीच में क्या बताना है, प्राइम नंबर्स की क्या गिनती बतानी है। तो अगर हम लोग बात करें सौ, एक सौ एक, क्या एक सौ एक हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा? जी हाँ, एक सौ एक हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा, क्योंकि एक सौ एक क्या सिर्फ एक से डिविजिबल है और खुद से डिविजिबल है, एक सौ एक को आप किसी से नहीं काट सकते। अगर हम लोग बात करें एक सौ दो की, तो एक सौ दो हमारा प्राइम नंबर नहीं हो जाएगा, लेकिन अगर एक सौ तीन की बात करें, एक सौ तीन हमारा क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर हो जाएगा। एक सौ सात हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा, और क्या हो जाएगा, एक सौ नौ आपका प्राइम नंबर हो जाएगा। अगर हम लोग एक सौ नौ की बात करें, जी एक सौ नौ भी हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा। एक सौ दस, एक सौ दस हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा। एक सौ ग्यारह की बात करें तो एक सौ ग्यारह भी नहीं होगा क्योंकि तीन से डिविजिबल हो जाएगा। एक सौ बारह भी हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा, लेकिन एक सौ तेरह हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा। एक सौ तेरह क्या हो जाएगा, हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा। एक सौ चौदह भी हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा, एक सौ पंद्रह भी हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा, पांच से डिविजिबल हो जाएगा। एक सौ सोलह भी नहीं होगा, सत्रह भी नहीं होगा और अट्ठारह उन्नीस भी नहीं होगा। यानी अगर हम लोग नंबर बात करें प्राइम नंबर्स की तो कितने हो जाएंगे हमारे, सौ से लेकर एक सौ बीस के बीच में हमारे कितने टोटल पांच प्राइम नंबर हो जाएंगे। यानी ऑप्शन क्या, ऑप्शन बी हमारे लिए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं कि आपके दो नंबर दे दिए जाएंगे, उनके बीच में प्राइम नंबर्स की क्या आपसे क्वांटिटी पूछ दी जाएगी, या कभी-कभी आपसे पूछ सकता है कि आपसे यही क्वेश्चन चेंज करके दे देता कि 100 से लेके 120 के अंदर जितने भी प्राइम नंबर हैं उनका क्या बताइए, एवरेज बताइए। तो आप इन नंबर्स को ऐड कर देते हो, पांच से क्या कर देते, डिवाइड कर देते। अभी जब हम लोग एवरेज पढ़ेंगे तब आप में इस टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को वहां पे मिलेंगे। नोट कर लीजिएगा, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नोट कर लीजिएगा इसको, ठीक है। चलिए नोट कर लिया सभी ने। अब हम लोग एक चीज देखते हैं कि हम लोग बेसिकली प्राइम नंबर्स को फाइंड कैसे कर सकते हैं। अगर हमसे कहा जाए कि आपके पास कोई क्वेश्चन दे रखा हो, ठीक है, आपके पास कोई क्वेश्चन दे रखा हो, उसमें आपसे कहा जाए कि बताइए इनमें से कौन सा प्राइम नंबर है, तो हम लोग कैसे बताएंगे प्राइम नंबर। तो चलिए इस चीज को सीख लेते हैं कि हम लोग बेसिकली प्राइम नंबर को कैसे ढूंढते हैं, ठीक है, प्राइम नंबर्स हम लोग कैसे निकालते हैं। क्वेश्चन आपसे कह दिया जाए कि how to find, how लिख लीजिए, how to find a prime number. जैसे हमें कई सारे ऑप्शन दे रखे हो, हमसे इसमें पूछा जाए कि बेसिकली इसमें से प्राइम नंबर हमारा कौन सा होगा, ठीक है, हमसे प्राइम नंबर हमारा कौन सा होगा। तो अगर हम लोग एक ऑप्शन ले लें, जैसे अगर हम लोग ले लें एन, हमें बताना है क्या ये एन जो 107 दे रखा है ये प्राइम नंबर है या हमारा ये प्राइम नंबर नहीं है। हमें ये बताना है कि जो एन दे रखा है एन बराबर 107, ये हमारा प्राइम नंबर है या नहीं है। तो आपको इसकी एक सबसे इंपॉर्टेंट आपको एक, एक पूरा प्रोसेस बताते हैं कि कैसे हम लोग प्राइम नंबर निकाल सकते हैं। ये जो हमारा 107 है, इसको आप किसी भी परफेक्ट स्क्वायर वैल्यू, जो इसके सबसे क्लोज परफेक्ट स्क्वायर वैल्यू हो, जो इससे ज्यादा हो, उससे लेस होना चाहिए। एन क्या होना चाहिए, जो हमारे इसके करीब सबसे छोटी परफेक्ट स्क्वायर वैल्यू उससे क्या हो, सबसे कम होना चाहिए। तो हम लोग एन की बात करें, अगर हम लोग एन की बात करें तो एन हमें दे रखा है 107, और 107 से छोटी सबसे परफेक्ट स्क्वायर वैल्यू कौन सी होगी, तो 121 हो जाएगी। 121 हमारा किसका परफेक्ट स्क्वायर है, यानी हमारी ए की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे 11, ए की वैल्यू क्या आ गई 11 आ गई। ए स्क्वायर है ना, ए स्क्वायर यानी परफेक्ट स्क्वायर नंबर। तो अगर हम लोग बात करें 107 के करीब हमारा एक सबसे पास परफेक्ट स्क्वायर कौन सा हो जाएगा, तो 121 हो जाएगा। तो ए की वैल्यू हमारी आ गई 11। अब 11 से कम हमारे पास कितने प्राइम नंबर है, 11 से कम अगर हम लोग प्राइम नंबर की बात करें तो 2 3 हमारे पास हो जाएगा 5 और 7, यही तो हमारे 11 से कम क्या हो जाएंगे, प्राइम नंबर हो जाएंगे। 11 से कम हमारे पास क्या आ जाएंगे, इतने प्राइम नंबर आ जाएंगे, ठीक है। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, इस नंबर को चेक करना है, क्या ये नंबर हमारा 2 से डिविजिबल है, तो 2 से हमारा नंबर डिविजिबल नहीं है। अगर 3 से बात करें तो 3 से भी हमारा डिविजिबल नहीं है, 5 से बात करें तो बिल्कुल नहीं है, और 7 से भी नंबर हमारा डिविजिबल नहीं है। अगर ये दिया गया नंबर एन किसी भी नंबर से क्या हो, डिविजिबल ना हो, किसी भी नंबर से, जो भी हमारे पास ए की वैल्यू आई है उससे कम जितने भी हमारे पास प्राइम नंबर आए और ये जो दी गई वैल्यू है एन, वो अगर इन किसी भी नंबर से डिविजिबल ना हो तो ये जो हमारा एन नंबर है ये क्या हो जाएगा, हमेशा प्राइम नंबर हो जाएगा। ये एन नंबर क्या हो जाएगा, हमेशा प्राइम नंबर हो जाएगा, ठीक है। आप एज एग्जांपल ले लीजिए, कोई एक नंबर उठाइए, जैसे अगर हम लोग बात करें, अगर हम लोग एक नंबर की बात करें, कोई भी आप नंबर ले लीजिए। अभी हम लोगों ने क्या देखा था, 101। अभी हम लोगों ने क्या नंबर देखा था, 101, ठीक है, 101 देखा था। 101 हमारा क्या होता है, प्राइम नंबर होता है। अगर हम लोग बात करें 101, तो 101 के पड़ोस में हमारा सबसे स्मॉलेस्ट हमारा क्या होगा, परफेक्ट स्क्वायर की अगर हम लोग बात करें 101 के, तो 101 के पड़ोस में भी हमारा 121 होगा। 101 के पड़ोस में भी हमारा क्या सबसे परफेक्ट स्क्वायर क्या होगा, 121, ठीक है, 121 होगा। यानी n की वैल्यू हम लोग क्या ले लेंगे, a की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई 11, और 11 से कम हमारे पास कितने प्राइम नंबर होते हैं, 2, 3, 5 और 7 हो जाएंगे, ठीक है। अब हम लोग चेक कर लेते हैं, चेक कर लेते हैं तो हमारा 101 क्या 2 से डिविजिबल है, बिल्कुल नहीं है। 3 से देख ले, 3 से भी हमारा क्या है 101 डिविजिबल नहीं है। अगर बात करें 5 से तो 5 से बिल्कुल नहीं है और 7 से भी डिविजिबल नहीं है, यानी 101 हमारा क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर। तो हम लोग प्राइम नंबर को ऐसे चेक करते हैं, ठीक है। सभी को आपको पता चल गया कि हमारी जो n की वैल्यू होनी चाहिए, n की जो वैल्यू होनी चाहिए, ये जो हम लोग ने n यहाँ पे लिया है, n की वैल्यू लेस देन होनी चाहिए किसी भी परफेक्ट स्क्वायर, सबसे नजदीक परफेक्ट स्क्वायर के नंबर से, और जो वो भी नंबर हमारी a की वैल्यू आएगी उससे कम जितने भी हमारे प्राइम नंबर होंगे सबसे क्या चेक करेंगे, उसकी डिविजिबिलिटी चेक करेंगे। अगर वो नंबर किसी से भी हमारा डिविजिबल नहीं है, अगर वो नंबर हमारा किसी से भी डिविजिबल नहीं है तो वो नंबर कैसा हो जाएगा, हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा, ठीक है। कैसा नंबर हो जाएगा, प्राइम नंबर हो जाएगा। इस चीज को नोट कर लीजिएगा, ठीक है, इस चीज को नोट कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम लोग प्राइम नंबर कैसे चेक करते हैं। कोई भी हमें नंबर्स दे रखे हो, अब आपसे क्वेश्चन इसमें कैसा बनेगा, आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे ए बी सी और डी, और हमसे क्वेश्चन दे दिया जाएगा कि इसमें से प्राइम नंबर कौन है। अगर आपको ऑप्शन दे दिया 101, फिर आपको दे दिया 102, 104 और आपके पास दे दिया 120, तो आप तुरंत बता देंगे कि 101 हमारा क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आप लोग याद रखेंगे, ये कॉन्सेप्ट आप लोग क्या करेंगे, याद रखेंगे कि हम लोग प्राइम नंबर का टेस्ट कैसे करते हैं कि कोई भी नंबर हमारा प्राइम है या नहीं है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा इसको। फिर हम लोग आगे क्वेश्चन थोड़ा देखते हैं, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब इसके आगे दो चीजें हम लोग सीखेंगे कि बेसिकली हमारा एक को प्राइम क्या होता है और एक हमारा ट्विन प्राइम क्या होता है, ठीक है। तो पहले आप लोग हेडिंग लिख लीजिए को प्राइम। अगर हम लोग पहले बात करें तो पहले आप लोग लिख लेंगे को प्राइम, को प्राइम नंबर। ठीक है, पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे, को प्राइम नंबर पढ़ेंगे। तो को प्राइम नंबर को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं, अगर को प्राइम नंबर की बात करें तो को प्राइम नंबर को कहते हैं सह अभाज्य संख्या। को प्राइम नंबर को हम लोग क्या कहते हैं, सह अभाज्य संख्या कहते हैं। ठीक है, हिंदी वाले नोट कर लेंगे, सह अभाज्य संख्या। ठीक है, को प्राइम नंबर को हम लोग सह अभाज्य संख्या कहते हैं। अब को प्राइम नंबर कौन से होते हैं हमारे, ठीक है, तो को प्राइम नंबर हमारे ऐसे नंबर होते हैं, ऐसे पेयर्स होते हैं जो क्या हो, जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो, हमेशा वन हो, यानी वो सिर्फ क्या हो, वन से डिविजिबल हो। ऐसे पेयर्स, ऐसे नंबर्स के पेयर्स जो क्या हो, सिर्फ एक से डिविजिबल हो, यानी एक से विभाज्य हो। ठीक है, तो अगर हम लोग को प्राइम की डेफिनेशन की बात करें तो the numbers, the number, the pair, the pair of numbers, of numbers which is, which is only divisible by one. ठीक है, ऐसे नंबर्स जो क्या हो, केवल एक से डिविजिबल हो, केवल क्या हो, एक से डिविजिबल हो, वो हमारे कैसे नंबर होते हैं, को प्राइम नंबर होते हैं। या अगर हम लोग दूसरी भाषा में बात करें, जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ऐसे पेयर्स जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो, एक हो। ठीक है, अब ऐसे नंबर्स हमारे कौन से हो जाएंगे, अगर हम लोग एग्जाम्पल की बात करें, इनके एग्जाम्पल की बात करें तो हमारे को प्राइम्स कैसे नंबर हो जाएंगे, दो और तीन। आप ले लीजिए दो और तीन, ये किसी भी नंबर से नहीं कटेंगे सिवाय एक के। इनका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होगा दोनों का वो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। ठीक है, अगर हम लोग बात करें पांच और सात की, पांच और सात हमारे क्या हो जाएंगे, को प्राइम्स हो जाएंगे। एक और आठ हमारे पास को प्राइम हो जाएंगे। जरूरी नहीं है को प्राइम का मतलब ये नहीं समझिएगा कि वो जो पेयर ऑफ नंबर्स हैं वो प्राइम नंबर्स हैं। ऐसे कोई भी दो पेयर्स जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या आ रहा है, वन आ रहा है, यानी वो दोनों नंबर अगर हम लोग बात करें कि सिर्फ एक से कटेंगे। ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर का मतलब आप लोग नहीं समझ पा रहे हो। जैसे हमसे कहा जाए नौ और पच्चीस, नौ और पच्चीस हमारे क्या है, बेसिकली को प्राइम है। नौ और पच्चीस हमारे क्या है, को प्राइम है। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करें अब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैसे होता है, तो नौ हमारे पास एक तरफ दे रखा है, एक तरफ हमारे पास लिखा है पच्चीस। अब हम लोग बताइए नौ के फैक्टर आप लोग हम लोगों को बताइए नौ के फैक्टर क्या हो जाएंगे, नौ का फैक्टर हो जाएगा एक, और नौ से किससे कटेगा, तीन से, और नौ किससे कटेगा, नौ से। ठीक है, नौ के कितने फैक्टर हो गए, तीन। बात करें पच्चीस की, पच्चीस के फैक्टर कितने हो जाएंगे, एक, पच्चीस किससे कट जाएगा, पांच से कट जाएगा, और पच्चीस किससे कटेगा, पच्चीस से।
तो 25 के भी क्या हो गए, तीन फैक्टर हो गए। लेकिन अगर हम लोग इसमें बात करें कि इनके कॉमन फैक्टर कौन है, कि दोनों नंबर एक ही नंबर से कट रहे हो, तो कॉमन फैक्टर क्या है, वन। दोनों का कॉमन फैक्टर क्या है, वन है। ना ही 25 तीन से कट रहा है, ना ही 25 नौ से कट रहा है, और ना ही 9 पांच से कट रहा है, और ना ही 9 25 से कट रहा है। तो इसी का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। और किसी भी पेयर का हाईएस्ट कॉमन फैक्टर अगर वन है तो वो नंबर कैसा होता है, को प्राइम नंबर। इससे ज्यादा आसान भाषा में आपको कोई नहीं समझा पाएगा कि हमारे को प्राइम्स क्या होते हैं, ठीक है। तो 9 और 25 भी हमारा को प्राइम्स होता है, 9 और 25 भी हमारा क्या होता है, को प्राइम्स होता है। अगर हम लोग बात करें 27 और 32, 27 और 32 भी हमारे कैसे हो जाएंगे, को प्राइम्स नंबर। तो ये हमारा बेसिकली क्या होता है, को प्राइम नंबर, यानी सह अभाज्य संख्या जिनको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारे कैसे नंबर होते हैं, को प्राइम नंबर्स होते हैं। अब ठीक है, अब हम लोग अगर बात करें ट्विन प्राइम्स, ठीक है, को प्राइम्स और ट्विन प्राइम्स में क्या अंतर होता है। बहुत लोग इस चीज में कंफ्यूज हो जाते हैं कि को प्राइम और ट्विन प्राइम एक ही चीज होती है, लेकिन को प्राइम और ट्विन प्राइम में क्या होता है, बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। अगर हम लोग बात करें ट्विन प्राइम्स की, ट्विन प्राइम्स की बात करें तो ट्विन प्राइम नंबर हमारे पास क्या होता है, ट्विन प्राइम नंबर। तो ट्विन प्राइम नंबर की हम लोग बात करें यानी जुड़वा अभाज्य संख्या क्या होता है। अगर हम लोग इसको हिंदी में लिखें तो ट्विन प्राइम हमारा बेसिकली क्या होता है, जुड़वा अभाज्य संख्या, ठीक है, जुड़वा अभाज्य संख्या, ये हमारा क्या हो गया, ट्विन प्राइम नंबर हो गया, ठीक है। अब देखिए ट्विन प्राइम नंबर हमारे कैसे नंबर होते हैं, ऐसे दो पेयर, ऐसे दो प्राइम नंबर जिनका कॉमन डिफरेंस, जिनका डिफरेंस क्या हो, दो का डिफरेंस हो, वो हमारे क्या होते हैं, बेसिकली ट्विन प्राइम नंबर्स होते हैं। तो the set of two prime numbers, ठीक है, ट्विन प्राइम नंबर क्या होता है, set of two prime numbers, set of two prime numbers having difference two. ऐसे दो प्राइम नंबर के सेट्स, ऐसे दो प्राइम नंबर्स के पेयर जिनका डिफरेंस क्या हो, दो हो, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्विन प्राइम नंबर बोलते हैं। अगर हम लोग इनके एग्जाम्पल की बात करें, अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो कैसे हो जाएंगे, तो हमारे पास इसका एग्जाम्पल क्या आ जाएगा, तीन और पांच, तीन और पांच, और हमारे पास कितना आ जाएगा, पांच और सात, ठीक है, पांच और सात, और हमारे पास क्या आ जाएगा, जैसे ग्यारह और तेरह, दोनों प्राइम नंबर हैं और दोनों का डिफरेंस भी क्या है, दो का है। पांच और सात दोनों का डिफरेंस क्या है, दो का है। तो ये हमारे कैसे नंबर हो जाएंगे, ट्विन प्राइम नंबर। तो दोनों आपको समझ आए, को प्राइम क्या होता है, ट्विन प्राइम। को प्राइम वो होता है जो सिर्फ एक से डिविजिबल हो, ऐसे पेयर, उसमें जरूरी नहीं हमने प्राइम नंबर की बात नहीं की, जो पेयर होना चाहिए प्राइम नंबर का होना चाहिए। दुनिया के कोई भी ऐसे दो नंबर दो नंबर का पेयर जिनका क्या होना चाहिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना होना चाहिए, वन। ट्विन प्राइम में ये चीज होती है कि जो पेयर ऑफ नंबर्स होना चाहिए वो प्राइम नंबर्स होने चाहिए और उनका कॉमन डिफरेंस क्या होना चाहिए, दो का होना चाहिए, ठीक है। इतनी बात आप लोग नोट कर लेंगे। फिर हम लोग क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। कुछ और क्वेश्चंस देखते हैं जो हमारे को प्राइम और प्राइम से रिलेटेड है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा इस चीज को, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नोट कर लीजिएगा सभी लोग। फिर आपको एक बार इन्फॉर्म करे दे रहे हैं कि कल की class हमारी बहुत ही इंपॉर्टेंट class होगी, कोई भी प्लीज मिस मत करिएगा। डिविजिबिलिटी रूल हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, डिविजिबिलिटी रूल पढ़ेंगे जो कि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका एसएससी का। एक क्वेश्चन आना ही आना है, तो बिल्कुल भी class को मिस मत करिएगा। खूब सारे हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। नोट कर लिया आप सभी ने ये सब। चलिए अब हम लोग बात करते हैं थोड़े क्वेश्चंस की, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स दे रखा है, a two digit number nine A is a prime, then find the value of A. हमसे क्या कह रखा है कि एक दो डिजिट नंबर हमें दे रखा है नाइन और ए, ठीक है। दो डिजिट नंबर कैसा दे रखा है, एक नंबर हमें दे रखा है नौ और एक दे रखा है ए, तो ये हमारे पास क्या है, एक दो डिजिट नंबर है। हमसे पूछना है कि हमें बताना है कि ए की वैल्यू क्या होगी, ए की वैल्यू क्या होगी। तो बेसिकली अगर हम लोग देखें तो नब्बे से हमसे क्या पूछा गया है, नब्बे के बाद हमारा कौन सा प्राइम नंबर होता है, नब्बे के बाद हमारा कौन सा प्राइम नंबर होता है, ठीक है। यही तो हमसे बेसिकली पूछा गया क्वेश्चन में। दो डिजिट का नंबर है, नौ और ए लिखा है, ठीक है। हमसे कहा गया है कि इसमें से हमें बताना है कि कौन सा हमारे ए की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो हम लोग वैल्यू पुट करके देख लेंगे। 93 हमारा तीन से कैंसिल आउट हो जाता है, यानी 93 तो हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा। 93 क्या होगा, प्राइम नंबर हमारा नहीं होगा, ठीक है। 99 की बात करें, बिल्कुल प्राइम नंबर नहीं होगा, तीन से कैंसिल आउट हो जाता है और नौ से भी कैंसिल आउट हो जाता है। 91 की बात करें, 91 भी हमारा प्राइम नंबर, 91 अगर हम लोग देखें तो 91 भी हमारा क्या होगा, प्राइम नंबर नहीं होगा। 91 भी क्या है हमारा प्राइम नंबर नहीं होगा, क्योंकि शायद तेरह, तेरह से हमारा कट जाता है, तेरह सत्ते हमारे पास होता है इक्यानवे, यानी 91 भी हमारा नहीं होगा। लेकिन 97 हमारा क्या हो जाएगा, प्राइम नंबर हो जाएगा। 97 हमारा प्राइम नंबर हो जाएगा क्योंकि 97 किसी भी वैल्यू से नहीं कटता है, ठीक है। 97 क्या होता है, किसी भी वैल्यू से नहीं कटता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सेवन। ए की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, ए की वैल्यू जो हो जाएगी कितनी, सात हो जाएगी। तो नोट कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिए इस क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन अगर हम लोग बात करें, लिखा है which of the following pairs represent the co prime. अभी हम लोगों ने को प्राइम पढ़ा कि को प्राइम हमारा क्या होता है, ऐसा पेयर जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो, वन हो। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो, वन हो। तो हमें बताना है इसमें से कौन सा जो पेयर है वो को प्राइम है, ठीक है, वो को प्राइम है, यानी उसके एक से ज्यादा फैक्टर नहीं होना चाहिए, उनका जो कॉमन फैक्टर होना चाहिए वो सिर्फ क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग पेयर देख लेते हैं। तो लिखा है पंद्रह, पेयर है पंद्रह और कितना है हमारे पास एक सौ इकतालीस। पेयर कितना दे रखा है, पंद्रह दे रखा है और कितना दे रखा है, एक सौ इकतालीस दे रखा है। तो अगर हम लोग बात करें पंद्रह, इन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या हो जाएगा, तीन भी हो जाएगा। देखिए पंद्रह भी हमारा तीन से कैंसिल आउट हो जाता है। अगर हम लोग एक सौ इकतालीस की बात करें तो ये भी हमारा तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी पहला ऑप्शन गलत हो गया। इसके दो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आ रहे हैं। और दूसरा हमारे पास दे रखा है पंद्रह और दो सौ पैंतीस, पंद्रह और दो सौ पैंतीस, तो पंद्रह की बात करें तो पंद्रह तो हमारा तीन से भी कैंसिल आउट हो जाएगा। दो सौ पैंतीस की बात करें तो दो सौ पैंतीस तीन से इक्कीस हो जाएगा और तीन पच्चे पंद्रह हो जाएगा, यानी ये भी हमारा क्या हो रहा है, तीन से कैंसिल आउट हो रहा है, तो ये भी हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल गलत हो जाएगा। अगर हम लोग बात करें पंद्रह और चौरानबे की, पंद्रह और चौरानबे की बात करें तो पंद्रह हमारा तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा। और इधर हम लोग बात करें तीन की, तो तीन सते तीन दूनी हमारे पास हो जाएगा छह, ठीक है, तीन दूनी हो जाएगा हमारे पास छह, तो ये हमारा शायद को प्राइम है, ठीक है। लास्ट वाले ऑप्शन को चेक कर लेते हैं, इक्यावन और हमारे पास कितना दे रखा है, एक सौ इकतालीस, कितना दे रखा है इक्यावन और कितना दे रखा है एक सौ इकतालीस दे रखा है, तो एक सौ इकतालीस यानी ये भी हमारा क्या तीन और एक से हो जाएगा, तो ये भी हमारा को प्राइम नहीं होगा, यानी ऑप्शन डी, ऑप्शन सी पंद्रह और चौरानवे हमारे कैसा पेयर हो जाएगा, को प्राइम हो जाएगा, यानी इनका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है, एचसीएफ है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है वो कितना है, वन है, ठीक है। नोट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन था। तो को प्राइम पे आपसे इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आ सकता, आपको पेयर दे रखे होंगे, बस आपको बताना होगा कि इनमें से कौन सा पेयर को प्राइम है। वो आप कैसे चेक कर लेंगे, जैसे हमने चेक किया है कि अगर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर एक से ज्यादा आ रहे हैं तो वो हमारा क्या हो जाएगा, को प्राइम नहीं होगा। जिसका हाईएस्ट कॉमन सिर्फ एक होगा वही हमारा कैसा नंबर होगा, को प्राइम नंबर हो जाएगा। नोट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन था। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नोट कर लीजिएगा इसको, नोट कर लीजिएगा सभी लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है if x is the number if x is the number of prime numbers between zero से दस। अब अभी हमने उन्हें पढ़ा था कि हमारे ज़ीरो से लेके और हम लोगों के बाद सौ तक के में कितने प्राइम नंबर्स होते हैं तो पच्चीस प्राइम नंबर होते हैं। ज़ीरो से लेके सौ तक में हमारे पास कितने प्राइम नंबर होते हैं? पच्चीस प्राइम नंबर होते हैं, यानी ये पच्चीस हमारी किसकी वैल्यू हो गई? एक्स की वैल्यू हो गई। And y is the prime number between 90 and 100 90 से लेके 100 तक के बीच में जो भी प्राइम नंबर है वो क्या होता है? Y। और 90 से लेके 100 तक में कितना है? सिर्फ़ एक प्राइम नंबर होता है सत्तानवे। इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई y। अब हमें वैल्यू निकालनी है y माइनस थ्री एक्स तो निकाल लेंगे सत्तानवे माइनस तीन इंटू कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी कितना आ गया सत्तानवे माइनस कितना हो गया पचहत्तर, यानी आंसर कितना आ जाएगा बाईस। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना था क्वेश्चन में। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। सी ऑप्शन बाईस आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो ये देखिए कभी कभी ये प्रॉपर्टीज़ जो आपके लिए कॉमन चीज़ें हैं कि एक से लेकर सौ तक हमारे कितने प्राइम नंबर होते हैं, ठीक है, एक से लेकर सौ तक कितने प्राइम नंबर होते हैं या पचास से लेकर सौ तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है जिसमें हमारे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ मूव करते हैं। स्क्रीनशॉट जिन्हें लेना हो क्वेश्चन का ले सकते हैं। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ मूव करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर अगर नाइन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर नाइन दे रखा है, if n is the largest two digit prime number when n is divided by 11 and 13 then the remainder x and y। ठीक है, तो हम लोग को पता है n largest two digit number है। अभी हम लोगों ने प्रीवियस क्वेश्चन में पढ़ा कि हमारा लार्जेस्ट टू डिजिट नंबर कौन सा होगा, largest two digit prime number हमारा कौन सा होता है सत्तानवे। ठीक है, largest two digit prime number हमारे पास कौन सा होता है सत्तानवे। और सत्तानवे को जब हम लोग 11 या 13 से डिवाइड करेंगे, जब हम लोग 11 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास रिमाइंडर कितना आ जाएगा, 11 से जब आप डिवाइड करेंगे तो 11 अठे हो गया अट्ठासी, 11 अठे हमारे पास कितना हो गया अट्ठासी। तो 11 से जब हम लोग करेंगे तो रिमाइंडर कितना आ गया प्लस का नौ, 11 से जब करेंगे तो रिमाइंडर आ गया प्लस का नौ। और अगर हम लोग बात करें 13 से, जब 13 से आप इसे डिवाइड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, तो 13 सते हमारे पास होता है इक्यानवे, तेरह सते हमारे पास कितना हो जाता है इक्यानवे हो जाता है। ठीक है, तेरह सत्ते हमारे पास कितना आ जाता है इक्यानवे, यानी रिमाइंडर हमारे पास कितना आ जाएगा प्लस का छह। बात समझ आई। और ये जो रिमाइंडर है इसकी वैल्यू में किसकी दे रखी, ये हमारा एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा वाई। हमसे पूछा गया है दो एक्स माइनस का तीन वाई, तो दो एक्स यानी दो गुणे हमारे पास हो जाएगा नौ, माइनस का हो जाएगा तीन गुणे हो जाएगा छह। आपके पास कितनी वैल्यू है अट्ठारह माइनस अट्ठारह, यानी वैल्यू किसके बराबर आ गई जीरो के बराबर। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा बी ऑप्शन, बी ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नोट कर लीजिएगा, इजी क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था।
ठीक है, अब देखिए ये क्वेश्चन आपको कब आसान लग रहे हैं, जब आपने क्या प्राइम नंबर पढ़ लिया, को प्राइम नंबर पढ़ लिया, कंपोजिट, सारे नंबर जब आपने पढ़ लिए तब आपको क्वेश्चन आसान लग रहा है। ठीक है, आपको करना क्या, इन्हीं क्वेश्चंस की ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें अगर हम लोग, तो लिखा है if P and P plus one both are prime number then what can be said about P minus one. यानी हमसे क्या कह रखा है, दो नंबर है, एक P है और एक कितना दे रखा है P plus one, और दोनों क्या है, प्राइम नंबर है। ठीक है, तो हमें भी पता है दुनिया में कंसेक्यूटिव प्राइम नंबर कौन से हैं। अगर हम लोग बात करें लगातार, देखिए P है फिर P plus one है, तो हम लोग बात करें P और फिर जस्ट उसके बाद, तो अगर हम लोग बात करें जिनका कॉमन डिफरेंस क्या हो, एक का हो, तो दुनिया में ऐसे दो ही नंबर हैं जब P की वैल्यू दो लेंगे और P plus one की वैल्यू तीन होगी, तो यही हमारे क्या हो जाएंगे, दो प्राइम नंबर ऐसे हो जाएंगे। ठीक है, जो क्या होंगे, लगातार होंगे, P और जस्ट P के बाद एक, आपके पास इसके बाद कोई भी नंबर ऐसा नहीं होगा प्राइम जो लगातार हो। ठीक है, तो एक हमारे P की वैल्यू कितनी हो गई दो, और P plus one की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन। अगर पूछा गया है बोथ आर प्राइम नंबर, तो हाँ दो भी हमारा प्राइम नंबर है और तीन भी हमारा प्राइम नंबर है। हमसे पूछा गया है then what can be said about P minus one, तो P minus one हमारे पास कितना आ जाएगा, यानी दो माइनस एक बराबर हो गया एक। अब हमसे ऑप्शन क्या दे रखा है, it is a prime number, बिल्कुल गलत हो जाएगा पहला स्टेटमेंट, एक हमारा ना ही प्राइम होता है ना ही कंपोजिट होता है। दूसरा भी गलत हो गया, it is a composite number, नहीं। It's square of a composite number, बिल्कुल गलत हो जाएगा, it has only one factor, बिल्कुल सही ऑप्शन की एक का क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ एक फैक्टर होता है जो कि खुद होता है वन। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नोट कर लीजिएगा, बढ़िया क्वेश्चन था, स्टेटमेंट वाइज बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, बहुत ही प्यारा और एसएससी लेवल का क्वेश्चन था। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और आज का अपना लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या दे रखा है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह दे रखा है if P and Q are co primes such that हमें लिखा है P plus Q बराबर बारह, P is less than क्या है Q, P क्या है लेस देन Q है, how many pairs of are possible of P and Q। ठीक है, देखिए हमें क्या दे रखा है, बात करें तो P plus Q, P plus Q बराबर हमें कितना दे रखा है, बारह दे रखा है। ठीक है, P plus Q बराबर कितना दे रखा है बारह, जहां पे P क्या है लेस देन Q है, P क्या है लेस देन Q है। ठीक है, तो अगर हम लोग P की पॉसिबल वैल्यूज देखें तो बारह कब आएगा हमारा, P and Q are co primes number, co prime number होंगे यानी जिनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो, एक हो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या हो, एक हो, तो वही तो हमारे क्या हो जाएंगे, को प्राइम नंबर हो जाएंगे। तो अगर हम लोग बात करें एक और ग्यारह, तो एक और ग्यारह भी को भी मिलके हमारा क्या हो जाएगा बारह। ठीक है, तो ये भी हमारा क्या हो सकता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इनका कितना है दो। फिर अगर हम लोग बात करें दो और दस, दो और दस मिलकर बारह हो रहा है, लेकिन इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है, एक नहीं है, को प्राइम्स नहीं है ये। बात करें तीन और नौ की, तीन और नौ हमारा बारह हो जाएगा, लेकिन ये भी क्या है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें चार और छह की, चार और हमारे पास कितना हो जाएगा, चार और आठ, उनका भी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें पांच और सात की, तो पांच और सात का भी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन होता है। तो हमारे कितने पेयर बन रहे हैं, अगर हम लोग देखें तो को प्राइम्स के कौन से पेयर बन रहे हैं, एक बन रहा है एक और ग्यारह, और दूसरा हमारे पास बन रहा है पांच और सात, यानी दो पेयर टोटल बन रहे हैं हमारे को प्राइम्स के। तो क्या आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर हमारी क्या है, पी की वैल्यू हम लोग ग्रेटर देन क्यू नहीं ले सकते, तो छह के बाद हम लोग सात नहीं ले सकते। तो क्या हो जाएंगे पेयर, कितने हो जाएंगे टोटल, दो पेयर बन रहे हैं, एक वन और इलेवन का और एक पांच और सात का, ठीक है। नोट कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा। इसी के साथ हम लोगों के प्राइम नंबर के क्वेश्चन सारे कंप्लीट हुए, प्राइम नंबर के सारे क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किए हैं, ठीक है। प्राइम नंबर से जितने भी हमारे रिलेटेड क्वेश्चन थे वो सारे हम लोगों ने देखे, कॉन्सेप्ट पढ़ा, प्राइम नंबर क्या होता है हमारा, को प्राइम नंबर क्या होता है, कंपोजिट नंबर क्या होता है, ट्विन नंबर क्या होता है, इवन और ऑड संख्या हम लोगों ने पढ़ी। तो इसी के साथ आज की हम लोग की class यहीं पे समाप्त हो रही है। कल की class एक बार हम आपको फिर रिमाइंडर दे रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट class है जिसमें हम लोग क्या डिविजिबिलिटी रूल सीखेंगे, ठीक है, डिविजिबिलिटी रूल के बारे में पढ़ेंगे। तो कल आप लोग जुड़ना मत भूलिएगा। इसी के साथ हमारी आज की class ओवर हो रही है। Thanks for the cooperation and thank you so much.